नमस्ते, मेरा नाम डॉक्टर समीर तुलपुळे है और मैं Kokilaben Dhirubhai Ambani Hospital Mumbai में एक Consultant हिमेटोलॉजिस्ट की हैसियत से काम करता हूँ। सो, आज हम बात करेंगे कार टी सेल थेरेपी के बारे में। So CAR T cell therapy एक बहुत ही आधुनिक ट्रीटमेंट है जो कुछ कैंसर्स में काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित हुई है। इसका पूरा नाम है chimeric antigen receptor T cell therapy और ये एक सेल थेरेपी या इम्यूनोथेरेपी का प्रकार है। तो ये किया कैसे जाता है? सो देखिए, अपने शरीर में जो खून बनता है वो बोन मैरो के अंदर बनता है और बोन मैरो में आपके होते हैं लाल पेशी, प्लेटलेट और सफ़ेद पेशी, जिसका एक पार्ट होता है लिम्फोसाइट, और वो दो प्रकार के होते हैं, बी सेल और टी सेल। और ये जो टी सेल्स होते हैं वो हमें इन्फेक्शन से बचाते हैं और काफ़ी हद तक कैंसर के खिलाफ भी उनका योगदान होता है। तो काफ़ी रिसर्च के बाद जो साइंटिस्ट है उन्होंने ये टी सेल्स को जेनेटिकली मॉडिफाई किया ताकि वो बिल्कुल कैंसर को टारगेट करके उसको ख़त्म करे। तो ये ट्रीटमेंट कैसे करते हैं हम लोग? पहले हम पेशेंट्स को हॉस्पिटल बुलाते हैं, उनको हम असेस करते हैं देखने के लिए कि वो फिट हो। फिर उनको एक मशीन से कनेक्ट करते हैं जो कि डायलिसिस की तरह होता है, डायलिसिस मशीन की तरह होता है, उसको बोलते हैं हम एफेरेसिस मशीन। उसमें से खून दो चार बार घूम के वो मशीन सिर्फ लिम्फोसाइट को खींचता है और बाकी खून पेशेंट में वापस चला जाता है। ये जो लिम्फोसाइट्स होते हैं हम लोग फिर वो स्पेशलाइज्ड लैब भेजते हैं जहाँ पे वो सिर्फ टी सेल्स को सेपरेट करके उसको जेनेटिकली मॉडिफाई करते हैं ताकि वो कैंसर को अटैक करे। फिर वो सेल्स वो हमें वापस शिफ्ट करते हैं हमारे हेमेटोलॉजी सेंटर में। फिर हम पेशेंट को एडमिट करके तीन दिन उनको कीमोथेरेपी दे के ये सेल्स उनमें हम इन्फ्यूज़ करते हैं बिल्कुल ब्लड ट्रांसफ्यूजन की तरह। उसके बाद हम पेशेंट को एक आठ या दस दिन हॉस्पिटल में रखते हैं देखने के लिए कि उनमें कोई कॉम्प्लिकेशन न हो, और फिर पेशेंट्स को डिस्चार्ज करते हैं। सो, ये उसकी प्रोसेस हो गई। So CAR T cell therapy फ़िलहाल तो B cell lymphomas, B cell acute lymphoblastic leukaemia, इसमें सबसे ज़्यादा यूज़ है उनका। एंड मल्टीपल माइलोमा ये अनदर ब्लड कैंसर है जिसमें हम लोग CAR T cell therapy use करते हैं। आपको अगर अगर और जानकारी चाहिए होगी तो आप अपने लोकल हेमेटोलॉजी से संपर्क कीजिए या हमें ईमेल कीजिए। Thank you.